जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आज की क्लास में। आज होने जा रहा है टेस्ट, जो कि आज देखा जाएगा कि कितने क्वेश्चन सही बनते हैं आपके। आप भी दीजिएगा साथ में टेस्ट को। <coughs> पहला सवाल जी, पहला सवाल आ चुका है, आंसर देने की कोशिश करिएगा। सभी अपना अपना आंसर जो है वो देने की कोशिश करिएगा जल्दी से जल्दी। क्या आंसर होगा? 1500 रुपए है, 6% है, 5 वर्ष के लिए उधार दिया गया है और अवधि के अंत में मिश्र धन ज्ञात करना है। मिश्र धन मतलब अमाउंट निकालना है। क्या आंसर आया? जल्दी से आंसर करो, फटाकेदार फटाकेदार आंसर आना चाहिए जी।
सर 1950।
1950 रुपए, ये लीजिए, 1950 ही इसका सही आंसर है, 1950 ही सही आंसर है। <clears throat> कैसे करेंगे इसका सोल्यूशन देख लीजिए। 1500 रुपए का आपने कितना निकालना था? 6%, इसलिए 0 से 0 गया। 15 को 6 से गुणा कर लीजिए तो कितना हो गया आपका जी? 5 6 30, 3 3 90, 90 हो गया जी। तो कितने साल का पूछा था जी? 5 साल का, तो गुणा 5 किया तो कितना हो गया? 450 रुपया। ये क्या हो गया बच्चा? 450 ब्याज हो गया। क्या हो गया? ब्याज हो गया। और आपसे पूछा है अमाउंट, जो कि ब्याज प्लस प्रिंसिपल के बराबर होता है। ब्याज कितना हो गया? 450। पैसा कितना दिया था? 1500। तो कितना आंसर आ गया? 1950। That's it. I hope कि आप सबको ये आंसर क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। मैं ये कोशिश करूंगा कि सभी आंसर कौन फटाक करके आंसर देता है, दीजिएगा। क्या आंसर होगा? जल्दी से आंसर करिए, आंसर जल्दी से करिए, आंसर जल्दी से करिए। 5% ब्याज की दर से 500 रुपए का कितने वर्ष का साधारण ब्याज 150 रुपया हो जाएगा? 150 रुपया हो जा रहा है जी ब्याज। तो वर्ष बताइए, टाइम बतानी है, ईयर बताना है। सोचिए जल्दी से, आंसर निकालिए स्पीड में, हरी अप, स्पीड में, हरी अप।
लगभग समय समाप्त हो चुका है। 150 रुपया is equal to 500 Guna rate Guna time over 100। 0 से 0 गया, 5 एकम 5, 5 3 15, 5 एकम 5, 5 6 30, 6 साल। आंसर आएगा जी 6 वर्ष। 6 वर्ष होगा प्यारे बच्चों, 6 वर्ष इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल, इसका तो सीधा ही आंसर आ गया। <laughs> इनके आंसर सामने ही है। अगला का आंसर सॉल्व करने की कोशिश करिएगा, इसमें इफेक्ट नहीं डाला होगा इसलिए थोड़ा सा रह गया। रमेश सुरेश को कुछ धन ब्याज पर 4 वर्ष के लिए उधार दिया। अवधि के अंत में 6/5 गुना धन वापस किया, तो ब्याज की दर ज्ञात करें। ब्याज की दर ज्ञात करें, जल्दी से आंसर निकालने की कोशिश करें। सभी आंसर निकालने की कोशिश करिएगा। 6/5 दिया है, 5% यहां पर दिया हुआ है। आंसर आप अपना टैली कर सकते हो। क्वेश्चन कैसे होगा? अगर 1 रुपया है तो वो 6/5 हुआ, तो क्या आएगा आपका 6/5 माइनस 1, यानी कि आपका आ गया 1/5। ठीक है बच्चों, 1/5, तो 1/5 बराबर है 1 गुना रेट, रेट नहीं दिया है, रेट निकालना है, टाइम 4 साल बटा 100। ठीक है, इस प्रकार से करना था आपको। 4 से 1 कैंसिल कर दो, 4 दूनी 8, 4 5 20, 5 से 5 1 5, 5 5 25, तो रेट is equal to 5%।
<clears throat> Rate equal to 5%। I hope कि क्लियर हो गया होगा आपको। क्लियर है जी? ओके। अगला सवाल ट्राई करने की कोशिश करिए, सेम सवाल रहेगा फिर से, कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ना है बच्चों। 1 रुपया जो है वो कितने बन रहा है आपका, पढ़ना है ये 11 गुना 11/10 गुना धन बन रहा है 11/10, तो यानी कि 1/10 इसमें प्लस हुआ <coughs> तो यानी कि 11/10 हुआ। तो वही SI is equal to P into R into T over 100। तो P की वैल्यू कितनी हो जाएगी, SI हो गया आपका 1/10, P की वैल्यू 1, रेट की वैल्यू निकालनी है, टाइम 2 साल ओवर 100, 0 से 0 गया, 2 एकम 2, 2 5 10, तो R आ गया आपका कितना, 5%। R कितना आ गया, 5%। क्लियर है जी, 5%। अगला सवाल फिर से ट्राई करिएगा। 4/25 हो जाता है यदि वर्षों की संख्या दर की संख्या के बराबर हो। अब कैसे करेंगे क्वेश्चन को, क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। साधारण ब्याज उस धन का 4/25 हो जाता है, यानी कि धन का 4/25 होने का मतलब क्या हुआ, ब्याज जो है, ब्याज जो है वो धन का यानी कि प्रिंसिपल का 4/25 हो जाता है, ये बोल रहा है, ठीक है। <coughs> तो ब्याज आपको पता ही है क्या होता है, SI interest. तो इंटरेस्ट यानी कि SI over मूलधन बराबर है 4/25, यानी कि 4 रुपए 25 पे मूलधन, ठीक है जी। आगे क्या बोला है, रेट जो है वो दर की संख्या के बराबर ही है, मतलब जितना रेट है उतना ही टाइम है।
दोनों अगर इक्वल है तो R equal to R कर लो या T equal to T कर लो, बात बच्चों एक ही होगी, क्योंकि उन्होंने क्या बोला है, दोनों की संख्या बराबर है। अगर रेट अगर 2% है तो टाइम 2 ईयर हुए, तो इसलिए आर आर कर लो या टी टी कर लो। और आपको निकालना क्या है, दर, तो आर आर लेना है। टाइम निकालना होता तो क्या लेते, टी टी लेते, ठीक है। तो simple interest is equal to P into R into T over 100, यही फॉर्मूला मैं अप्लाई कर रहा हूं, ज्यादा कुछ नहीं कर रहा। 4 ही आ गया, प्रिंसिपल हो गया 25, रेट आपका सेम रहेगा, टाइम are are ही आएगा। टाइम की जगह आर क्यों आया, क्योंकि टी इक्वल टू are बोला दोनों की संख्या बराबर है, इसलिए टी की जगह मैंने आर कर दिया, ओवर 100। 25 एकम 25, 25 चौके 100, 4 दूसरे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा 16, स्क्वायर जाएगा तो वहां पर क्या बन जाएगा अंडर रूट, तो आर की वैल्यू कितनी होगी 4 सर, और 4 ही आंसर है। <clears throat> तो I hope कि आपको ये टाइप जो है वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा। बहुत बढ़िया मैक जी। अगला क्वेश्चन ट्राई करने की कोशिश करिए, बिल्कुल डिट्टो रहेगा। आंसर कौन निकालेगा फटाक करके, क्या कहता है क्वेश्चन? साधारण ब्याज उसके उसके किसके, मूलधन के। ब्याज होता है SI मूलधन के 1/4 के बराबर है, यानी कि SI over P equal to 1/4। ये SI हो गया, ये P हो गया, इतना तो क्लियर है, <coughs> ठीक है। इसके बाद दर ज्ञान करनी है, बस हो गया क्वेश्चन। SI का बच्चों क्या फॉर्मूला है sir, P into R into T over 100 होता है जी। तो SI की वैल्यू क्या आ गई 1, प्रिंसिपल कितना आ गया जी 4, रेट कितना आ गया जी निकालना है जी, टाइम कितना है जी 5 साल दिए जी, ओवर 100, काट लो जी, 5 एकम 5, 5 दूनी 10, 4 एकम 4, 4 पंजे 20, तो रेट कितना आ गया बच्चों 5%। तो 5% ही आपका आंसर है। क्लियर है जी? टाइप कैसे मजे आए ना, ऐसे लगेंगे मजे। अगर आप ध्यान से सुनोगे, ध्यान से पढ़ोगे तो मजे, और रोजाना क्वेश्चन करोगे तो और ज्यादा मजे। अगर कॉपी पेंसिल जरूर लीजिए, वीडियो को देखते नहीं रहना है, आपने उसको इंप्लीमेंट करना है कॉपीज पे। <coughs> इसका आंसर निकालने की कोशिश करिए।
इस क्वेश्चन को क्या कहता है, एक व्यक्ति ने बराबर बराबर धन 6% वार्षिक दर पर राम को 8 वर्ष के लिए, श्याम को 10 वर्ष के लिए उधार दिया। मतलब 6% पर आधा आधा पैसा बांट दिया, एक को 8 साल के लिए दे दिया, एक को 10 साल के लिए दे दिया, और दोनों ने जो है वो 2160 रुपए जो है वो वापिस <clears throat> कुल दिए हैं। कितने रुपए दिए हैं? 2160 रुपए दिए हैं। ठीक है जी, को बहुत बढ़िया है जी। इसके बाद दोनों के वर्ष यानी कि अलग अलग समय के लिए, तो टोटल कितना हो गया समय, दोनों का समय कितना हो गया 18। ठीक है जी, तो अब हमें धन बताना है। ठीक है जी, तो ये तो यानी कि ब्याज के रूप में दिए हैं 2160। धन क्या हो गया, P into R, rate क्या दिया जी 6%, तो 6%। टाइम कितना हो गया बच्चों, 10 और 8 18 ओवर 100। 100 किसका है आपको पता है, SI equal to P into R into T over 100। बस अब इसको कैलकुलेट करना है आपने और कुछ नहीं करना है। कैलकुलेट करेंगे और आंसर निकालेंगे बेटा। ठीक है, तो कैसे करेंगे, 3 से काट दूं, चलो पहले इसको लिख लेता। प्रिंसिपल is equal to 2160 गुणा 100 बटा 6 गुणा 18, ये उल्टे हो गए यहाँ पे आगे। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं। 3 दूनी 6, 3 सते 21, ठीक है जी, 3 दूनी 6 0 ही आ गया। 2 से 2 3 6, 2 6 के 12 0, 18 एकम 18, 18 दूनी 36, 20 ही आ गया। तो P की वैल्यू कितनी बन रही है, 2000 रुपया। कितनी बन रही है, 2000 रुपया। 20 को 100 से गुणा कर लेना है तो 2000 रुपया बना। क्या बना, 2000 रुपया। तो I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन। सबको हुआ क्लियर? ओके, <clears throat> बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन को ट्राई करने की कोशिश करेंगे हम। किसी धन के 6% वार्षिक दर से 3 वर्ष का ब्याज और 6 वर्ष का ब्याज का योग 270 है। ब्याजों का योग दिया है जो कि 270 दिया है। ठीक है जी, तो वे धन ज्ञात कीजिए। धन ज्ञात करना है, कैसे करेंगे धन को, सोचिए सोचिए, जल्दी जल्दी सोचिए, मन चित्त लगाकर सोचिए।
बहुत बढ़िया जी। तो सेम सवाल है ये पिछले क्वेश्चन की तरह, ये एक जो क्वेश्चन किया है सेम रहेगा इसी की तरीके से बच्चों। 270 क्या है? ब्याजों का योग, यानी कि ब्याज दिया है तो 270, यानी कि SI equal to वही formula P into R into T। मैं एक ही फॉर्मूले से सारे क्वेश्चन करता हूं, ना कोई ज्यादा रटने की जरूरत ना कुछ करने की जरूरत, बस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करिए। ब्याज कितना हो गया बेटा? 270। प्रिंसिपल निकालना है जी, धन तो निकालने को बोला है, ठीक है कोई नहीं। रेट कितना हो गया? 6 हो गया। टाइम कितना हो गया सर? 6 और 3 9 हो गए, ओवर 100। मैंने क्या कहा, वैसा का वैसा डिट्टो का डिट्टो करना है। 270 गुणा 100 और 6 गुणा 9, 9 एकम 9, 9 3 27, 0, 6 कम 6, 6 5 30, और पी की वैल्यू कितनी आ गई बेटा सर? 500। कितनी आ गई जी? 500। सही है ना? कोई मेथड बदला? कभी नहीं बदला, मेथड नहीं बदलता है, क्वेश्चन सेम रहता है, बस उसको समझने का तरीका अलग अलग है। ध्यान से समझिए। अगला क्वेश्चन लेके चल रहा हूं। <clears throat> कोई धन 7% वार्षिक ब्याज की दर से 3 वर्ष में 1210 हो जाता है। कितने सालों में? 3 सालों में <clears throat> 1210 हो जाता है। तो कितने सालों में ये 1350 हो जाएगा? क्या बोला है? कितने सालों में ये 1350 हो जाएगा? बोलो समझ आया कि नहीं आया? 7% वार्षिक दर से 3 वर्ष में 1210 हो जाता है, ठीक है, और कितने सालों में ये 1350 रुपए हो जाएगा? क्वेश्चन सोचिए कैसे करेंगे, 1350 कैसे होगा? तो सर इसका मतलब ये हो गया कि 3 साल में इतना हो रहा है, तो इसका पहले हमें मूलधन निकालना पड़ेगा कि प्रिंसिपल कितना है जो कि हमें 1210 रुपए ब्याज के रूप में दे रहा है। तो बेटा हम क्या करेंगे, 1210 को का हम मूलधन निकाल लेते हैं उससे, तो हमारा SI equal to हो गया 1210, ठीक है, इक्वल टू प्रिंसिपल हो गया निकालना है, रेट आपके पास कितना दिया है 7, टाइम 3 साल बटा 100, ठीक है जी। तो P यहीं पे रह गया पिछले क्वेश्चन की तरह ही, 1200 100 बटा 7 गुना 3, 7 से 1 चला जाएगा। कोशिश करो कोशिश करो।
जाएगा नहीं, 7 3 21 आ रहे, 121 है। अच्छा, तो आपका कितना आ रहा था, ये कितने समय के लिए दिया था? ये दिया था आपका क्वेश्चन में 3 साल, ये है 3 वर्ष के लिए जो कि ये है, और 7% से, ठीक है, वार्षिक ब्याज की दर से कोई धन जो है वो बढ़ रहा है। तो आपका इसका एक फॉर्मूला भी होता है, कौन सा होता है? मूलधन का principal is equal to amount into 100 over 100 plus rate into time. Direct भी लगा सकते हो आप, ठीक है जी। अमाउंट यानी कि आपका अमाउंट बोलो मिश्र धन, या आपका ब्याज बोलो, कुछ भी बोलो आप। तो इसका अमाउंट टोटल कितना हो गया जी, 1210 रुपए हो गया। ब्याज नहीं है, अमाउंट दिया था 1210, ठीक है जी, इंटू 100 और 100 प्लस रेट आपका हो गया जी 7 और टाइम हो गया 3, तो 1210 गुणा 100 और टोटल हो गया 121। इससे करेंगे तो 10 आ गया और टोटल हो गया 1000 रुपया, यानी कि मूलधन कितना हो गया 1000 रुपया, जो कि 1000 रुपया जो वो 1350 रुपये बन रहे हैं, यानी कि ब्याज कितना बन रहा है 1350 माइनस कर लो 1000 रुपया, तो 350 रुपये जो है वो ब्याज के रूप में बन रहे हैं। तो हमें क्या निकालना है, टाइम निकालना है। टाइम का यानी कि सबसे पहले ब्याज हो गया, एसआई हो गया, ये प्रिंसिपल कितना हो गया जी, तो प्रिंसिपल हो गया 1000 रुपया, रेट आपका हो गया 7%, टाइम हमें निकालना है इसलिए टी आ गया ओवर 100, 2 जीरो से 2 जीरो गई, इस जीरो से ये एक जीरो भी गई, 7 1 कम 7, 7 5 35, तो टाइम कितना आ गया 5 साल वाई, ठीक है, कितने आ जाएंगे 5 साल आ जाएंगे। <clears throat> कुछ बच्चे बोलेंगे कि सर ये आपने यहां पर जो 1000 निकाला उसमें थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। अगर मैं आपको उसके लिए बता दूं 1000 के लिए, तो एक समझ लीजिए कि 1210 रुपए क्या चीज है, ब्याज नहीं है ये, ब्याज की दर से 3 वर्ष का 1210 रुपए हो जाता है। 1210 रुपए ब्याज नहीं बोल रहा है, पैसा जो है ब्याज का, फिर ब्याज जुड़ने के बाद मतलब वो 1210 बन रहा है, अमाउंट बन रहा है। तो हम ये भी समझ सकते हैं कि simple interest is equal to amount minus principal. तो Simple Interest किसके बराबर होता है? <coughs> अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। अमाउंट कितना हो गया? 1210 माइनस प्रिंसिपल। तो यहां पर P रह गया, तो यहां पर भी P। Rate क्या है आपका? 7, टाइम कितना है 3/100, तो 7 3 21 हो गए ओवर 100, ये P आ गया, ये भी प्लस P हो गया इक्वल टू 2110, मतलब <clears throat> 2110। ठीक है जी। अब इसका एलसीएम लो तो 100 एकम 100, 100 जमा P कितने हो गए 121 P over 100। <clears throat> तो 121 से ये कैंसिल हो जाएगा, 10 और ये 100 से गुणा होगा तो P equal to फिर से 1000 ही आ जाएगा। अगर कोई ये सोच रहा हो कि हमें ये रटना पड़ रहा है तो मैं कह रहा हूं मत रटो, <clears throat> आप ये अपना ट्रेडिशनल मेथड ही दिमाग में रखो। 1210, ठीक है जी। तो ये 5 साल जो है वो इसका सही आंसर आ गया, मैच कर गया ये, ठीक है जी। तो इसी प्रकार से जो है हमारे ये क्वेश्चंस रहेंगे। I hope कि आपको ये क्वेश्चंस बहुत अच्छे से बेहतर से समझ आ गए होंगे। तब तक के लिए अपना और बेस बनाते रहिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।